चलिए मेरे प्यारे साथियों लोग, क्लास ट्वेल्थ चैप्टर फाइव और एक्सरसाइज है आपका 5.5। इसमें आज हम बात करेंगे लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन, जो हम लोग लॉग लगा करके कैसे हम लोग डेरिवेटिव करेंगे उसका हम लोग देखेंगे और विधिवत देखेंगे बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ। और इसके बाद फिर हम लोग इसका ट्रिकी भी देखेंगे जो एक लाइन में कैसे लिखेंगे हम लोग। इसलिए क्योंकि मान लीजिए आप कंपटीशन में बैठिएगा तो वहाँ तो पेज नहीं भरिएगा, क्योंकि वहाँ आपको कम से कम समय में आपको उत्तर देना है, तो आपको वो भी मिलेगा और साथ साथ दोनों चीज़। तो पहले हम लोग देखेंगे बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ कि हम लोग लॉग लगा के कैसे बनाते हैं। तो लॉग कहाँ लगता है तो पहले उसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो लॉग देखिए आपका लगेगा कहाँ, जैसे मान लीजिए आपके पास अगर कोई function f x equal to क्या लिखा हुआ है तो एक्स के पावर एक्स, यानी वेरिएबल के पावर वेरिएबल रहेगा या फंक्शन के पावर फंक्शन रहेगा, तो वहां पे हम लोग लॉग लगाते हैं बाबू। क्या करते हैं, वेरिएबल के पावर वेरिएबल हो, फंक्शन के पावर फंक्शन हो। जैसे मान लीजिए साइन एक्स के पावर कॉस एक्स रहेगा, टेन एक्स के power e to the power x रहेगा, तो ऐसा फंक्शन जब रहेगा तो हम लोग को लॉग लगा करके बनाना पड़ेगा। ठीक है, तो यही चीज हमको समझना है। अब इसको हम लोग बनाएंगे कैसे, इसी बात को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि y equal to x to the power x भी लिख सकते हैं। अब हम लोग लॉग लगाएंगे तो कैसे लॉग लगाएंगे, तो हम लोग क्या करते हैं कि taking log on both side. आप एक लाइन भी लिख भी सकते हैं क्या चीज कि taking log on both side, यानी दोनों साइड में लॉग लेने पर। तो लॉग जब लीजिएगा तो ये लॉग लेके कैसे बनेगा, तो ये हो जाएगा लॉग वाई और इक्वल टू, यहाँ आप जब लॉग लीजिएगा तो लॉग एक्स के पावर एक्स हो जाएगा। तब एक चीज आप देखिएगा बगल में, मैं यहाँ देखिए फॉर्मूला भी मैं लिखते चलूंगा, देखिएगा ध्यान से। अगर कहीं अगर लिखा हो रहेगा कि लॉग एम के पावर एन, क्या है, एम के पावर एन अगर रहेगा लिखा हुआ, तो आप इस बात को लिख सकते हैं एन इंटू लॉग एम। इस बात को आप नोट कर लीजिएगा। ये क्या है, एक फॉर्मूला है। उसी टाइप के देखिए तो यहाँ है मेरे पास कि नहीं, एम प्लेस पर एक्स है और एन प्लेस पर भी एक्स है। तो इसको हम लोग लिखेंगे अगले स्टेप में क्या चीज, तो लिखेंगे लॉग वाई इक्वल टू, ये चलाएगा पहले, यानी एक्स इंटू क्या हो जाएगा तो लॉग एक्स। अब बताइए, अब हम लोग डेरिवेटिव देखिए फर्स्ट ईयर से सीखते आए हैं कि u इंटू we पर हम लोग बना देते हैं। तो u इंटू we का देखिए कैसे बनता है, तो y इक्वल टू, मान लीजिए u इंटू we माने आपके पास एक फंक्शन है बाबू, कैसे लिखते हैं इसको, तो हम लोग क्या करते हैं कि अगर इसका डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो लिखते हैं हम लोग y डैश इक्वल टू, इसका हम लोग डेरिवेटिव करते हैं यानी कि u इंटू we का डैश निकालेंगे, यानी कि डेरिवेटिव करेंगे हम लोग। तो कैसे लिखेंगे इसका डेरिवेटिव, तो इसको हम लोग लिखेंगे, इसको ये भी लिख सकते हैं y डैश कहिए चाहे डी वाई बटा डी एक्स कहिए।
इसको हम लोग क्या करते हैं, किसी को फर्स्ट फंक्शन किसी को सेकंड फंक्शन आप मान सकते हैं। मान लीजिए इसको हम मान लीजिए फर्स्ट फंक्शन और इसको मान लीजिए मान लीजिए हम सेकंड फंक्शन। तो जिसको फर्स्ट फंक्शन मानते हैं बच्चे लोग उसको छोड़ देते हैं, यानी u को फर्स्ट फंक्शन यानी छोड़ दिए, और जिसको सेकेंड फंक्शन मानते हैं उसको डेरिवेटिव कर देते हैं, यानी कि v का डेरिवेटिव यानी कि डैश लग गया प्लस, फिर जिसका डेरिवेटिव करते हैं उसको छोड़ देते हैं और जिसको छोड़े हुए रहते हैं प्लस के बाद उसको डेरिवेटिव कर देते हैं, यानी ये हो जाएगा आपका you dash. यही काम करना है यहाँ भी हमको। आइए देखिए, इसका आप डेरिवेटिव कीजिएगा तो log x का डेरिवेटिव होता है वन बाई एक्स, लेकिन जहां भी y रहेगा उसको dy बटा डी एक्स लिख देना बाबू। तो ये हो जाएगा वन बाई वाई और y का कीजिएगा तो हो जाएगा dy बटा डी एक्स इक्वल टू, यहाँ भी वही काम करना है, किसी को आप फर्स्ट फंक्शन किसी को आप सेकेंड फंक्शन मान सकते हैं। X को मान लीजिए आप फर्स्ट फंक्शन, इसका हम लोग डेरिवेटिव कर लेते हैं, यानी कि d d x log x लिख लेंगे, फिर प्लस जिसका डेरिवेटिव करते हैं उसको छोड़ देते हैं प्लस के बाद, तो इसको हम लोग छोड़ देंगे यानी कि log x का, और x का डेरिवेटिव कर लेंगे यानी कि डी डी एक्स, एक्स का डेरिवेटिव कर लेंगे। ये हो जाएगा वन बाई वाई और ये होगा आपका डी वाई बटा d x equal to x चुपचाप, इसका डेरिवेटिव कीजिएगा तो वन बाई एक्स प्लस ये ऐसी रहेगा लॉग एक्स और ये हो जाएगा एक्स का वन, तो वन से मल्टीप्लाई कीजिएगा किसी भी चीज़ में तो आपका वही रह जाएगा, यानी कि वन को यहाँ से मिटा दीजिए, ये एक्स से ये एक्स कट जाएगा आपका, तो आपके पास देखिए क्या आएगा, तो ये हो जाएगा आपका डी वाई बटा डी एक्स इक्वल टू, ये वाई इधर है डिवाइड में, इधर इसको भेज दीजिएगा तो ये हो जाएगा इंटू में, तो क्या हो जाएगा ये, तो वन प्लस ये आप लिख सकते हैं लॉग एक्स, लेकिन अभी ये आंसर नहीं हुआ है। ये वाई प्लेस पर क्या करेंगे हम लोग, वाई का वैल्यू यहाँ ना मेरे पास है, इसको यहाँ पुट कर लेंगे, तो लिखेंगे इसका आंसर जो लिखेंगे यहाँ, तो डी वाई बटा डी एक्स इक्वल टू ये वाई प्लेस पर क्या पुट कर लेंगे, तो x के power x into one plus ये हो जाएगा लॉग एक्स और यही आपका आंसर हो जाएगा। ये हुआ आपका बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ एकदम पेज भरने वाला, बेसिक तरीके से ये हुआ। लेकिन और इस तरह से सवाल रहेगा कैसे तो उसको बनाएंगे, तो देखिएगा अभी बेसिक तरीके से अभी आपको सिखाया जा रहा है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसको नोट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट और सवाल इस टाइप का देखते हैं कैसे बनाते हैं उस चीज़ को। आप इसको समझिए अच्छे तरीके से ताकि ये 5.5 एक्सरसाइज हो पूरे तरीके से बन जाएगा। अब आप ध्यान में रखिएगा हर एक चैप्टर में आपको एक न एक ट्रिक आपको दिया ही जाएगा जो आप पेज भरने से बच जाइएगा। अगले सवाल की ओर चलते हैं। जैसे मान लीजिए अगला सवाल है आपका y इक्वल टू लिखा रहेगा यहाँ कि साइन एक्स के पावर अब दे दिया गया है tan x। अभी तुरंत बोले थे कि आपका लॉग वहीं लगेगा जहां फंक्शन के पावर फंक्शन दिया रहेगा कुछ, है कि नहीं। तो देखिए साइन एक्स है उसी के पावर tan x दिया हुआ है, तो तुरंत अब हम लोग लॉग लेंगे। अब यहाँ एक लाइन लिखने की जरूरत नहीं है, अब आप लोग लिख सकते हैं, इतना आप समझ गए। तो क्या करेंगे, इसको लॉग लेंगे तो यहाँ हो जाएगा लॉग y इक्वल टू, क्या करेंगे इसको हम लोग, तो बस लॉग लगाना है और यहाँ लिखना है साइन एक्स के पावर क्या है तो tan x, पावर पहले लिख देते हैं और बेस में लॉग लगा के लिख देते हैं। कैसे लिखेंगे इसको, तो यहाँ हो जाएगा आपका लॉग y इक्वल टू, ये हो जाएगा आपका tan x इंटू ये हो जाएगा आपका लॉग साइन एक्स। अब हम लोग u इंटू we पर इसका डेरिवेटिव करेंगे, तो आइए इसको हम लोग डेरिवेटिव करते हैं। तो लिख लीजिएगा यहाँ एक बार कि differentiate with respect to x, with respect to x. इसका डेरिवेटिव कीजिएगा तो वन बाई वाई और वाई का कीजिएगा तो डी वाई बटा डी एक्स बाबू। अब यहाँ लगा देंगे हम लोग u इंटू we पर, तो आप किसी को फर्स्ट फंक्शन मान सकते हैं, किसी को सेकेंड, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो आप फर्स्ट फंक्शन मान लीजिए इसको माने तो इसको हम लोग क्या करेंगे कि छोड़ देंगे, tan x को छोड़ दिए। इसका डेरिवेटिव कीजिएगा तो ये समझिए कि log x का डेरिवेटिव वन बाई एक्स होता है, तो x के जगह पर क्या है, साइन एक्स है कि नहीं, तो ये क्या हो जाएगा, ये वन बाई आपका हो जाएगा ये साइन एक्स, और साइन एक्स का कीजिएगा तो कॉस एक्स, तो ये हो जाएगा आपके पास कॉस एक्स डेरिवेटिव। आ रहा समझ बात, एकदम समझिए आराम से। फिर क्या करते हैं प्लस, अब जिसका डेरिवेटिव किया है इसका ना किया डेरिवेटिव, तो प्लस के बाद इसको छोड़ देते हैं, यानी कि लॉग ये हो जाएगा साइन एक्स, और जिसका डेरिवेटिव नहीं किए रहते हैं उसको डेरिवेटिव करते हैं, तो इसका डेरिवेटिव होता है सेक स्क्वायर एक्स। हो गया। अब इसी को हम लोग को सोल्व कर देना है। यह क्या है तो वन बाई वाई और यह है डी वाई बटा डी एक्स इक्वल टू, अब देखिए कॉस एक्स बटा साइन एक्स आप टेंथ क्लास से भी पढ़ते आए हैं ये ट्रिग्नोमेट्री का क्या होता है, कॉट एक्स होता है, तो इसको हम लोग लिख देंगे क्या चीज, तो ये हो जाएगा tan एक्स इंटू ये हो जाएगा आपका पास कॉट एक्स प्लस ये हो जाएगा आपका लॉग साइन एक्स इंटू ये है आपके पास क्या चीज, तो सेक स्क्वायर एक्स। एक चीज और देखिए ध्यान से, इस बात को हम लोग एक और फॉर्मूला पढ़े हैं टेंथ क्लास से ही, tan x into cot x इसका वैल्यू होता है वन। तो इस बात को हम लोग लिखेंगे क्या चीज कि डी वाई बटा डी एक्स इक्वल टू, ये वाई है इधर भेज रहे हैं इंटू में, तो वाई इंटू में हो जाएगा, इसका वैल्यू क्या हो जाएगा तो वन, तो वन प्लस इसको पहले लिख देना क्योंकि अच्छा नहीं दिख रहा है, तो ये हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स इंटू ये हो जाएगा आपके पास लॉग साइन एक्स, और यही आपके पास अभी रुक जाएंगे, अभी आंसर नहीं लिखेंगे क्योंकि y के रूप में है, y का वैल्यू ला के यहाँ से पुट कर देंगे। इसका आंसर फाइनल लिखाएगा कि dy बटा डी एक्स इक्वल टू क्या लिखा हुआ है बाबू, तो ये है साइन एक्स के पावर टेन एक्स। अब यहाँ इंटू में हम लोग लिखेंगे वन प्लस ये हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स इंटू ये हो जाएगा log sine x, log sine x, और ब्रैकेट बंद, और यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसी तरह से आपको सवाल बनाना है, टोटल सवाल बनाना है। अब देखिए यही देखिए अभी आपको सवाल बनाया ये चीज देखिए तो इतना पेज भर गया, लेकिन इसी बात को अगर एक लाइन में लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे, तो ध्यान से समझिएगा। इसी को हम चलते हैं एक लाइन की ओर लिखने के लिए, देखिएगा कैसे लिखेंगे इसे।
सवाल यही ना था बाबू, क्या करना है इसे समझिएगा। लिखना है हमको dy बटा डी एक्स इक्वल टू, अब आंसर डायरेक्ट मिसाइल एक के बार में आंसर सीधा कैसे लिखेंगे देखिएगा। dy बटा डी एक्स लिख लिए, जैसे एक बार लिखा हुआ है वही बात लिख लेना है। साइन एक्स के पावर क्या है बाबू, तो tan x लिख लिए, ब्रैकेट ऐसे लगा लेना है, पावर जैसे है वैसे चुपचाप लिख देना है, tan x लिख लिए, और बेस में लॉग लगा के डेरिवेटिव कर देना है। तो बेस में लॉग लगा के डेरिवेटिव कीजिएगा तो वन बटा क्या हो जाएगा, वन बाई यही हो जाएगा आपका साइन एक्स, और साइन एक्स का डेरिवेटिव हो जाएगा आपके पास कॉस एक्स प्लस। फिर क्या करते हैं, जिसमें लॉग लगाते हैं उसको प्लस के बाद छोड़ देते हैं, यानी कि ये लॉग साइन एक्स हो जाएगा और पावरवा में डिफ्रेंशिएशन कर देते हैं, यानी कि ये हो जाएगा आपका सेक स्क्वायर एक्स। अब ऐसे ब्रैकेट बंद कर लेंगे। अब देखिए जरा, अब यही चीज ना सिंप्लीफाई किए थे, देखिए तो यहाँ के बाद ये देखिए यहाँ किए थे, यही बात यहाँ लिखा हुआ है। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर दीजिए, कॉस एक्स बटा साइन एक्स कॉट एक्स और cot x into tan x one. तो आप आंसर देखिएगा फाइनल क्या लिखा आएगा, ये है आपका dy बटा d x equal to sine x के पावर टेन एक्स, ये हो जाएगा आपका पूरा बात वन। क्यों? क्योंकि कॉस एक्स बटा साइन एक्स टेन एक्स और tan x into cos x बटा साइन एक्स कॉट एक्स और cot x into tan x one, तो ये बात वन लिख दीजिएगा यहाँ, और प्लस में क्या लिखिएगा तो sec square x into log sine x, और यही आपका आंसर हो जाएगा। ये है फाइनल डायरेक्ट रामबान मिसाइल, यही होता है डायरेक्ट मिसाइल। दूसरा सवाल चलते हैं, देखिएगा नेक्स्ट सवाल में भी सभी जगह आपको इसी तरह से मिलेगा, हर एक चैप्टर में आपको डायरेक्ट मिलेगा एक आंसर। अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट सवाल की ओर। एकदम बस बेसिक से पहले समझिए, पेज भरने वाला बोर्ड एग्जाम के लिए ये सब पेज भरिए, और कहीं बैठे हैं तो बस आंसर बोल के धीरे से निकल जाइए, अगला पगला जाएगा, है ना। तो यही चीज़ काम करना है, हर एक चैप्टर में आपको मिलेगा, चाहे आप इलेवेंथ क्लास में पढ़िए, चाहे ट्वेल्थ क्लास में पढ़िए, चाहे आप एनडीए वगैरह का भी तैयारी कर रहे हैं उसके लिए भी आपको मिलेगा। अब चलते हैं हम लोग जरा बुक से देखते हैं सवाल एक आध पीस कि कैसा सवाल रहता है ऐसे। चलते हम लोग बुक की ओर, देखिएगा बुक की ओर सवाल देखिएगा कैसे है से सवाल देखिए। अगला सवाल में देखिए लिखा हुआ है क्या चीज, एक सवाल है अगला नंबर में लिखा हुआ है x के पावर y plus y के पावर x और इक्वल टू है आपका वन। इसी को पूछा है कि dy बटा डी एक्स आप निकालिए।
अगर याद रख लीजिएगा, कहीं भी अगर सवाल अगर ऐसे प्लस में अगर रहता है तो आप इसको मान लीजिएगा u और इसको मान लीजिएगा v। देखिएगा इस सवाल को हम बना दे रहे हैं, इसका देखिएगा एकदम पेज भरेगा, लेकिन इसका भी हम आंसर लिखेंगे डायरेक्ट। पहला काम क्या करेंगे इसको, इसको हम लोग एक साइड में पहले इसको कर लेते हैं जरा। एक साइड में कीजिएगा तो ये हो जाएगा x के पावर y प्लस y के power x minus one equal to zero. बताइए इस पूरे फंक्शन को आप मान सकते हैं y इक्वल टू, तो y इक्वल टू मान सकते हैं। तो इस बात को क्या करेंगे कि इसको हम लोग डेरिवेटिव कर लेते हैं, यानी कि y इक्वल टू इस फंक्शन को पूरा हम लोग मान लेते हैं अगर, तो ये हो जाएगा आपका कितना, तो x के पावर y प्लस y के पावर x माइनस वन, ठीक है। ये जीरो ऑलरेडी डिफ्रेंशिएशन कीजिएगा तो जीरो ही हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हम लोग डेरिवेटिव कीजिएगा, डेरिवेटिव करेंगे कैसे, इस बात को मान लेंगे हम लोग क्या चीज़ u, और इस बात को मान लेंगे हम लोग v। तो ये पूरा बात क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा dy बटा dx इक्वल टू, इसका कीजिएगा तो du बटा dx प्लस dv बटा dx, आइए वन का कीजिएगा तो हो जाएगा जीरो, यानी फाइनल आपका यही आपका इक्वेशन होगा। इसी में आपको पुट कर देना है और सीधा आपका आंसर आ जाएगा। आइए पहला स्टेप चलते हैं हम लोग। नाउ एग्जाम में ये सब बनाना है, बोर्ड एग्जाम में है ना, बोर्ड एग्जाम में इसके लिए। तो यहाँ क्या लिखेंगे, u इक्वल टू लिख लिए x के पावर y। अब लॉग लगाने हम लोग सीख गए हैं, लॉग लगा दीजिए तो ये हो जाएगा आपका log u इक्वल टू, पहले क्या लिखेंगे पावर पहले और बेस में लॉग लगा करके, तो यहाँ हो जाएगा आपका log x। अब इसका डेरिवेटिव भी करने सीख गए हैं, तो इसको लिखेंगे वन बाई you और u का कीजिएगा तो डी यू बटा d x equal to u into v पर इसको तोड़ दीजिए, तो y को चुपचाप छोड़ दीजिएगा, इसका डेरिवेटिव कीजिएगा तो वन बाई एक्स हो जाएगा, प्लस इसको क्या करेंगे प्लस के बाद छोड़ देंगे और इसका डेरिवेटिव कर देंगे तो ये हो जाएगा डी वाई बटा डी एक्स। हो गया बात। अब क्या करेंगे से सुनिएगा, इस बात को हम लोग जरा इधर बढ़ाते हैं। अब डी वाई बटा डी एक्स हमको चाहिए, तो डी वाई बटा डी एक्स चाहिए तो हमको क्या करना होगा, डी वाई बटा डी एक्स को एक तरफ करना होगा। तो यहाँ से हम लोग लिखते हैं जरा इसको, इस बात को यहाँ से डी यू बटा डी एक्स इक्वल टू, ये यू देखिए डिवाइड में है, इसको इधर भेजेंगे तो ये हो जाएगा आपका इनटू में, और ये हो जाएगा वाई बाई एक्स प्लस, इसको हम लोग लिख लेते हैं log x into d y बटा डी एक्स, ये वाई है, और ब्रैकेट बंद। इस बात को हम लोग लिख देते हैं डी यू बटा d x equal to, u का वैल्यू मेरे पास पता है एक्स के पावर वाई, इसको हम लोग लिख लेंगे क्या चीज़ कि एक्स के पावर वाई, और ये हो जाएगा वाई बाई एक्स प्लस ये हो जाएगा log x into d y बटा डी एक्स। बंद कर लिए इसको, ये बात निकल गया डी यू बटा डी एक्स का वैल्यू। अब हम लोग निकालते हैं अगेन, अगेन किसका निकालेंगे, तो v equal to क्या है, y के पावर x, इसका भी सोल्व कर लीजिए। टेकिंग लॉग लगाइएगा इसको मैं, तो क्या लिखेंगे इसको हम लोग, तो log v equal to base पहले नहीं पावर पहले ना, पावर पहले बाबू, और बेस में लॉग लगा करके। बचवा हंस रहा है, अरे पगला हंसो मत, समझो आराम से, आराम से बनाओ। अब देखिए यहाँ इसको अब u into we पर करेंगे तो ये हो जाएगा वन बाई we और डी वी बटा डी एक्स। समझिए ध्यान से, इसलिए कि फर्स्ट ईयर तो कर देते हैं बर्बाद और सेकेंड ईयर में आते हैं लेट, और कहिएगा कि हंड्रेड में हंड्रेड चाहिए, कहाँ से आएगा, पढ़िएगा तब ना। अब देखिए यहाँ u into we पर x चुपचाप इसका डेरिवेटिव वन बाई वाई, लेकिन रुकेंगे, y जहां भी आता है y का डेरिवेटिव फिर से करना पड़ेगा आपको, तो यहाँ क्या होगा डी वाई बटा डी एक्स प्लस, इसके बाद क्या करते हैं हम लोग, तो ये हो जाएगा लॉग y चुपचाप x का कीजिएगा तो बेचारा वन, यही बात रह जाएगा। इसको सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा डी वी बटा डी एक्स इक्वल टू, ये भी है डी वी बटा d x equal to v into क्या लिखेंगे एक्स बटा वाई और डी वाई बटा डी एक्स और प्लस में लिख देंगे हम लोग लॉग वाई। भी का वैल्यू कहाँ था, तो भी के वैल्यू बाबू ये था, इसको पुट कर देते हैं यहाँ जरा, तो ये हो जाएगा डी वी बटा डी एक्स इक्वल टू ये हो जाएगा वाई के पावर एक्स इंटू एक्स बटा वाई और डी वाई बटा डी एक्स माइनस नहीं प्लस लॉग वाई, ब्रैकेट बंद। अब क्या करना है, यही हम लोग को यहाँ देखिए इक्वेशन है ना, इसी में पुट कर देना है हमको। अब देखिए आइए पुट कीजिए, इसको पुट कीजिएगा तो देखिए डी वाई बटा डी एक्स मेरे पास पहले से था, यहाँ देखिए इक्वेशन डी यू बटा डी एक्स का वैल्यू, डी यू बटा डी एक्स का वैल्यू कहाँ है मेरे पास, ये देखिए पुट कर देते हैं इसको, एक्स के पावर वाई इंटू ये है वाई बटा एक्स प्लस ये है आपका लॉग एक्स और डी वाई बटा डी एक्स ब्रैकेट बंद प्लस, इसको पुट कीजिए अब, ये हो जाएगा y के पावर x और ये हो जाएगा x के पावर y और ये होगा डी वाई बटा डी एक्स और प्लस में हो जाएगा आपका लॉग y। अब क्या करेंगे हम लोग, डी वाई बटा डी एक्स जहाँ जहाँ है उसको एक तरफ करना होगा। सोल्व यही देखिए लंबा पेज जा रहा है ना, यह है बोर्ड एग्जाम के लिए, लेकिन इसी को हम लोग एक लाइन में आंसर लिखेंगे। इसको सेपरेट जरा करते हैं, ये है आपका डी वाई बटा डी एक्स इक्वल टू, क्या करेंगे इसको मल्टीपल करेंगे। देखिएगा यहाँ पावर मेरे पास देखिए इसका वन है, आइए इसका पावर वाई है, ये ऊपर जाएगा तो पावर माइनस हो जाएगा। और याद रखिएगा कि बेस अगर इक्वल रहता है मल्टीप्लाई में पावर जोड़ते हैं। इस बात को हम लोग लिख सकते हैं x के power y minus one into हो जाएगा y, प्लस यहाँ इसको लिखेंगे तो x के पावर y और ये हो जाएगा लॉग x और dy बटा डी एक्स। ये देखिए dy बटा डी एक्स को हम एक साइड में करेंगे फिर प्लस यहाँ लिखेंगे तो y के पावर हो जाएगा x minus one और इंटू हो जाएगा x और ये रहेगा आपका dy बटा डी एक्स। और प्लस में क्या रहेगा, तो प्लस में जो आप लिखिएगा तो यहाँ भी आपका क्या हो जाएगा इसके साथ, यानी कि ये इसको हम लिखेंगे y के पावर x और ये हो जाएगा बाबू लॉग y। मल्टीप्लाई भी कर लिए दोनों में और इससे भी दोनों में मल्टीप्लाई कर लिए। अब क्या करेंगे, dy बटा डी एक्स देखिए यहाँ भी है और dy बटा डी एक्स यहाँ भी है, ये दोनों को उठा करके ले आते हैं इधर। तो इसको लिखेंगे हम लोग dy बटा डी एक्स माइनस में हो जाएगा कितना, तो x के पावर y और ये हो जाएगा लॉग x और dy बटा डी एक्स माइनस ये होगा y के power x minus one into x और ये होगा आपका dy बटा डी एक्स इक्वल टू, ये बात जैसे वैसे लिख देते हैं इसको। ये मेरे पास क्या क्या है, तो y के पावर नहीं x के पावर है बाबू, x के power y minus one into y और प्लस हो जाएगा y के power x into log y। यहाँ से देखिए dy बटा डी एक्स को मान लेंगे रसगुल्ले लोग, यहाँ से हम आगे ऊपर मिटा दें कि यहीं पे लिख दें, चलिए यहाँ पे हम लिख दे रहे हैं ऐसे करके इसको dy बटा डी एक्स कॉमन लेते हैं और इक्वल टू में भी लिख लेते हैं dy बटा d x equal to common लेकर के ये पूरे से डिवाइड में भेज देंगे इसको। तो इसको पहले लिख लेते हैं हम लोग y इंटू एक्स के पावर y माइनस वन और प्लस y इंटू y के पावर x और ये है मेरे पास लॉग y बाई। यहाँ देखिए dy बटा डी एक्स को मान लेंगे तो यहाँ बचेगा वन, ये भी माइनस में ये भी माइनस में, क्या लिखेंगे वन माइनस, यहाँ लिखेंगे हम लोग x के power y log x, log x minus y के power x minus one into x और यही आपका आंसर हो जाएगा, यही आपका आंसर होगा। तो इसी तरह से आपको बनाना है। ये है आपका पेज भरने वाला सिस्टम। अगर बोर्ड एग्जाम में आएगा तो आपको इसी तरह से बनाना है बाबू लोग, तभी आपको नंबर मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। अब कहिए कि डायरेक्ट जरा एक्स को एक लाइन में आंसरवा कैसे लिखिएगा, तो दिखाते हैं फिर से। इतना पेज नहीं भरेगा ये डायरेक्ट वाला में, देखिएगा इसको मिटाते हैं, इसके बाद आराम से इसको देखिएगा और समझते चलिएगा। ये तो था आपका मेन। देखिए लॉग वाला में सवाल कितना भी बड़ा जाए उससे मतलब नहीं, आपको बनाने आना चाहिए। जब बनाने सीख जाइएगा एक बार तो उसको आप शॉर्ट कर सकते हैं, इसीलिए समझना है अच्छे ढंग से।
सवाल देखिए आपका यही है, इसी को आपको लिखना है। ये तो पहले ही देखिए कि वन है वन है, ये तो चला जाएगा ऐसे ही डिफ्रेंशिएशन। इसी को हमको लिखना है डी वाई बटा डी एक्स इक्वल टू। क्या करेंगे, याद रखिएगा कि कभी भी जहां भी y आता है तो y को क्या बोले हैं कि डी वाई बटा डी एक्स उसको फिर से लिखना है। तो देखिएगा यहाँ क्या बोले हैं, पहला स्टेप में जैसे है वैसा ही इसको चुपचाप लिख देना है। एक बाद क्या बोले थे, इंटू ऐसे लिखना है, पावर चुपचाप, पावर चुपचाप लिख लिए, बेस में लॉग लगा के डेरिवेटिव करना है, तो डेरिवेटिव कीजिएगा तो वन बाई एक्स हो जाएगा प्लस, जिसका डेरिवेटिव लॉग लगा के करते हैं उसको प्लस के बाद चुपचाप वैसा ही इसको लिख देते हैं, और ऊपर जो पावर रहता है उसको डेरिवेटिव करते हैं। तो ये देखिए डी वाई बटा डी एक्स आ गया, फिर से वैसे बंद कर देते हैं, प्लस इसको भी वही काम करेंगे, इसमें भी जैसे है वैसा ही चुपचाप इसको लिख लेंगे, पावर जैसे है उसको पावर चुपचाप हम लोग लिख लेते हैं और बेस में लॉग लगा के डेरिवेटिव करते हैं। तो वन बटा वाई और वाई का करेंगे तो डी वाई बटा डी एक्स, ये हो जाएगा आपका डी वाई बटा डी एक्स प्लस, जिसमें लॉग लगाते हैं प्लस के बाद वैसा ही उसको छोड़ देते हैं, आज जिसमें लॉग नहीं लगाते हैं यानी कि जो पावर होता है उसका डेरिवेटिव कर देते हैं। तो इसका डेरिवेटिव वन, वन ऐसी रह गया। अब क्या करना है, डी वाई बटा डी एक्स यहाँ भी है, डी वाई बटा डी एक्स यहाँ भी है, ये दोनों को सेपरेट कर देना है, बस हो गया काम। ये होगा डी वाई बटा d x equal to, multiply जरा करते हैं, ये ऊपर जाएगा तो आप समझिएगा a to the power one बटा a to the power n रहता है तो क्या लिखते हैं, a to the power minus n. ये सेवेंथ क्लास में एक्सपोनेंट वाला बात, उसी तरह से देखिए ये है कि नहीं, ऊपर जाएगा तो माइनस वन पावर लग जाएगा, तो यही चीज समझना रहता है। अब इसको हम लोग लिखेंगे तो y इंटू एक्स के पावर क्या लिख देंगे, तो y minus one plus multiple भी कर लिया। इसके बाद ये y है, यहाँ जी मत समझ लीजिएगा, y है। अब इसके साथ कीजिएगा तो ये हो जाएगा x के पावर y और ये हो जाएगा आपके पास log x और dy बटा डी एक्स प्लस, यहाँ भी वही काम कर लेते हैं, ये हो जाएगा कितना आपका, तो y के पावर x minus one के, कहाँ से लिख दिए गुरुजी, एक पावर वन है ना बाबू, ये ऊपर गया मल्टीप्लाई किए पावर जुट गया इंटू एक्स और ये हो जाएगा dy बटा डी एक्स प्लस, ये बात इसके लिए भी तो y के पावर x और ये हो जाएगा log y। अब क्या करना है, dy बटा डी एक्स को सेपरेट कर देना है, हो गया काम। यहाँ मेरे पास ऑलरेडी मेरे पास क्या है, dy बटा डी एक्स, ये इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा x के पावर y और ये हो जाएगा log x और dy बटा डी एक्स माइनस y के पावर हो जाएगा x minus one into x और ये हो जाएगा dy बटा डी एक्स इक्वल टू, ये बात और ये बात एक जगह लिख दीजिए, ये हो जाएगा y इंटू एक्स के पावर y माइनस वन और प्लस y के पावर x और ये हो जाएगा लॉग y। dy बटा डी एक्स कॉमन करेंगे तो यहाँ से dy बटा डी एक्स कॉमन करेंगे तो मेरे पास देखिए बचेगा क्या चीज़, यहाँ लिख दे रहे हैं विधिवत वन माइनस एक्स के पावर y और ये हो जाएगा आपका लॉग x माइनस y के power x minus one into x bracket बंद। और ये बात क्या है, तो y इंटू एक्स के पावर y माइनस वन और प्लस y के power x into log y, ये चला जाएगा डिवाइड में, ये हो जाएगा आपका dy बटा डी एक्स इक्वल टू क्या चीज़ बाबू लोग, ये चल जाएगा डिवाइड में, तो y इंटू एक्स के पावर y माइनस वन और प्लस y के power x into log y by, ये डिवाइड में लिख दीजिए वन माइनस एक्स के पावर y, ये हो जाएगा आपका लॉग x और माइनस y के power x minus one into x, और यही आपका आंसर होगा। देखिए तो उस सवाल जो अभी बनाया, यही सवाल को बनाया था ना, वहाँ भी, वहाँ देखिए पेज पूरा भर गया था, ठीक है, लेकिन यहाँ आपका क्या हो गया, तो आंसर हो गया कम समय में ये बन जाएगा। केवल आंसर तो हम यहीं लिख दिए थे, लेकिन dy बटा डी एक्स ये रोक रहा था कि नहीं, हमको चाहिए dy बटा डी एक्स, तो उसी को हम सेपरेट करके इसको निकाल दिए। तो इसी तरह से आपको बनाना है सवाल। और चलते हम लोग लॉग कहाँ कहाँ लगाया जाता है देखते चलिएगा, समझते चलिएगा। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। एकदम आपको विधिवत बताया जाएगा, समझते चलिए केवल। जैसे मान लीजिए अब सवाल दिया रहेगा इस तरह से, कहीं सवाल दिया रहेगा जैसे y equal to y equal to e to the power x, यहाँ दिया हुआ है साइन x, फिर लिखा हुआ रहेगा मान लीजिए cos x, फिर आपका रहेगा मान लीजिए क्या चीज़, तो वन बाई एक्स। ये सब क्या है, इंटू में है कि नहीं। तो आप u इंटू भी अगर बनाइएगा तो कोई दो दो फंक्शन को बनाना पड़ेगा, फिर आपको अगला टर्म में u इंटू भी करना पड़ेगा, तो बहुत लंबा सवाल हो जाएगा बाबू। तो इसी को शॉर्ट तरीका करने के लिए क्या किया जाता है, लॉग लिया जाता है। लॉग थोड़ा आसान कर देता है। लॉग लेंगे तो क्या हो जाएगा ये, तो log y equal to log यहाँ जब लेंगे तो e to the power x into ये sine x into cos x into one बटा एक्स, ऐसे न होगा। तो याद कीजिए एक फॉर्मूला बताए थे कि कहीं भी अगर log x into y into z into w अगर है तो आप इसको लॉग लगा करके सबको प्लस में आप लिख सकते हैं ऐसे। आ गया बात समझ में? अरे समझ में आ रहा है बाबू, एकदम समझ में आएगा। ये देखिए ऐसे लिख सकते हैं। उसी तरह से यहाँ है कि नहीं, अरे x के जगह पर e to the power x है, y के जगह पर साइन x है, z के जगह पर cos x है और w की जगह पर वन बटा एक्स है। सब में लॉग लगा के अलग अलग लिख देना है प्लस में। तो आइए यहाँ इसको लिखेंगे लॉग y equal to, ये क्या है तो ये हो जाएगा आपका log e to the power x in plus, फिर लिखेंगे हम लोग लॉग साइन एक्स प्लस, फिर लिखेंगे हम लोग लॉग कॉस एक्स प्लस, फिर लिखेंगे हम लोग लॉग वन बाई एक्स। हो गया काम, प्लस में है ये। अब क्या करेंगे, अलग अलग डेरिवेटिव कर देंगे, हो गया आसान। इसका डेरिवेटिव करेंगे तो वन बाई वाई, वाई का करेंगे डी वाई बटा डी एक्स इक्वल टू, इसका करेंगे तो देखिए एक्स की जगह पर क्या e to the power x है, तो क्या हो जाएगा ये one by e to the power x, e to the power x का कीजिएगा तो e to the power x ही हो जाता है, प्लस इसका कीजिएगा तो वन बटा साइन एक्स और साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स, तो यहाँ लिख देंगे हम लोग कॉस एक्स प्लस इसका डेरिवेटिव वन बटा ये तो हो जाएगा मेरे पास कॉस एक्स, और कॉस एक्स का कीजिएगा तो हो जाएगा आपका माइनस में साइन एक्स प्लस वन बटा एक्स यानी लॉग में है ये, इसका डेरिवेटिव कीजिएगा तो ये हो जाएगा वन बटा वन बाई एक्स, इसको हम मिटा देते हैं, इसका काम हो गया था, इनटू अब वन बटा एक्स का डेरिवेटिव करते हैं तो माइनस में हो जाता है वन बटा एक्स स्क्वायर, ये बात इसका आएगा। अब इसी को सोल्व करना है, बस काम बन गया, ये से ये कट जाएगा, कॉस बटा साइन कॉट हो जाएगा, साइन बटा कॉस टेन हो जाएगा, तो इसको लिखेंगे हम लोग डी वाई बटा d x equal to y into में चला जाएगा, ये हो जाएगा वन प्लस में कॉस बटा साइन कॉट, तो इसको लिख देंगे हम लोग कॉट एक्स, ये साइन बटा कॉस टेन लेकिन माइनस है तो माइनस में ये हो जाएगा आपका क्या, ये टेन एक्स, आइए भी देखिए माइनस में हो जाएगा, जरा इसको देखिएगा ये डिवाइड में है चला जाएगा ये ऊपर, तो क्या हो जाएगा एक्स इंटू वन बटा एक्स स्क्वायर, एक एक्स स्क्वायर से एक एक्स कट जाएगा, ब्रैकेट से लगा लीजिएगा, डी वाई बटा d x equal to y into one plus ये हो जाएगा cot x minus tan x minus one by x, y का वैल्यू पुट कर दीजिए ना, वाई का वैल्यू, वाई का वैल्यू यहाँ रख दीजिएगा, ये हो जाएगा डी वाई बटा डी एक्स रसूल लोग, ये क्या होगा तो e to the power x into sine x into cos x into one by x into one plus ये हो जाएगा कॉट एक्स माइनस में हो जाएगा टेन एक्स और माइनस में वन बाई एक्स, और यही रहेगा आंसर, यही रहेगा आंसर। इसी तरह से आपको सवाल बनाते चलना है, इसीलिए बोले हैं डायरेक्ट रामबाण जो दिए ना डायरेक्ट ट्रिक एक ठो, उसको भी और तरीका देते हैं और सवाल बनाने के लिए, उसको भी कैसे लिखिएगा तो देखिएगा अगले सवाल की ओर, एकदम समझते चलिए, आराम से समझते चलिएगा। देखिएगा एक लाइन में कैसे लिखेंगे इसे, पूरे YouTube पर आपको नहीं मिलेगा इससे फास्ट, इसीलिए नोट करते चलिएगा। देखिएगा मान लीजिए y equal to रहेगा क्या चीज, e to the power sine x, आप लॉग लगा के बनाइएगा, <coughs> आप लॉग लगा के बनाइएगा e to the power x है ना, e to the power x के पावर है आपका साइन एक्स ऐसे, तो आप इसको लॉग लगाइएगा तब बनाइएगा, तो लॉग लगाइएगा फिर you into भी लगाइएगा तब ना बनाइएगा। एक लाइन में कैसे लिखिएगा तो जरा देखिएगा इसका आंसर, एक लाइन ला बाबू क्या लिखना है, तो dy बटा डी एक्स ऐसे लिख लेना है, इक्वल टू भी लिख लेना है, इतना नहीं आएगा लिखने, आ जाएगा। एक बार जैसे है वैसे ही इसको लिख लीजिए, ई के पावर एक्स के पावर साइन एक्स, अब ऐसे इंटू कर लेना है। क्या बोले हम, पावर जो है उसको चुपचाप ऐसे लिख लेना है, बेस है बेस में लॉग लगा के डेरिवेटिव कर लेना है। तो क्या करेंगे हम लोग, तो वन बटा e to the power x और e to the power x का derivative e to the power x, यही बात होता है। समझिए इस बात को, समझना है, आराम से समझना है। जैसे इसमें लॉग लगाइएगा ना तो लॉग ई के पावर एक्स हो जाएगा, आइए एक्स का काम करता है तो ये हो जाएगा वन बटा एक्स समझिए, यानी कि टू the power x, और एक कीजिएगा तो ई टू ये हो जाएगा, देखिए हम डायरेक्ट लिखे हैं यहाँ, ठीक है। यही काम करना है फास्ट, इसमें कैलकुलेशन करने सीखिए, सवाल आसान हो जाएगा। इसके बाद क्या करते हैं बाबू, प्लस, जिसमें लॉग लगा के डेरिवेटिव किए थे उसको लॉग लगा करके प्लस के बाद छोड़ देना है और पावरवा को डेरिवेटिव कर देना है, तो क्या हो जाएगा ये कॉस एक्स, ऐसे बंद कर देना है। ई वाला ई वाला कट जाएगा कि नहीं, क्या बचेगा ई के पावर एक्स के पावर है मेरे पास साइन एक्स, बचेगा मेरे पास क्या चीज, तो ये हो जाएगा साइन एक्स प्लस, इसको लिख दीजिएगा आप cos x into log e to the power x, और यही आपका आंसर हो जाएगा। है आसान कि नहीं? पूरे YouTube पर, पूरे YouTube पर आपको इससे फास्ट कहीं नहीं मिलेगा, इससे फास्ट कहीं नहीं मिलेगा, याद रखिएगा। अब चलते हम लोग अगले सवाल की ओर, देखिएगा। जैसे मान लीजिए आपको सवाल दे दिया गया है, क्या दे दिया गया है, आपको सवाल दे दिया गया है x के पावर, x के पावर दे देगा आपको log x, क्या दे देगा log x plus, अब यहां क्या दे देगा, तो यहां दे देगा आपको sin x के पावर x। अब इसको मानिएगा u, इसको मानिएगा v, फिर आप log लगाइएगा तब ना बनाइएगा। लेकिन आपको क्या करना है, पहला बार में y equal to ऐसे लिख लेना है। लिख लिए, हमको लिखना है आंसर dy बटा डी एक्स। कैसे लिखेंगे देखिएगा, dy बटा डी एक्स ऐसे चुपचाप लिख लेंगे। इसके बाद क्या करेंगे, ये इसका बात करेंगे, जो लिखा हुआ है वैसा ही एक बार लिख लेंगे। x के पावर क्या है बाबू, तो log x, और ऐसे ब्रैकेट बंद कर लेंगे। एक बाद क्या करना है, पावर चुपचाप यानी कि log x चुपचाप, और बेस में log लगा के डेरिवेटिव करना है, यानी कि वन बटा एक्स हो जाएगा, हो गया।
प्लस जिसमें लॉग लगाए थे उसको प्लस के बाद छोड़ देना है, यानी कि ये हो जाएगा आपका लॉग एक्स, और पावरवा को डेरिवेटिव कर लेना है तो वन बाई एक्स यहाँ भी होगा और इसे बंद कर लेना है। इसके बाद हम लोग जब आगे चलेंगे प्लस इसमें आइए, जो बात यहाँ लिखा हुआ है वही चुपचाप एक बार लिख लेंगे, यानी कि साइन एक्स के पावर एक्स और ऐसे ब्रैकेट बंद कर लेंगे। एक बाद क्या करेंगे, पावर पहले चुपचाप ऐसे लिख लेते हैं इनटू बेस में लॉग लगा के डेरिवेटिव करते हैं, तो बेस में लॉग लगाइएगा तो ये हो जाएगा साइन एक्स और साइन एक्स का डेरिवेटिव कीजिएगा तो कॉस एक्स, तो कॉस एक्स यहाँ लिख लेंगे, प्लस जिसमें लॉग लगाते हैं प्लस के बाद छोड़ देते हैं, यानी कि इसको हम लोग छोड़ देंगे लॉग साइन एक्स छोड़ देंगे और पावर का डेरिवेटिव कीजिएगा तो वन, वन ऐसी रह जाएगा बंद। आप देखिएगा यहाँ जो बात यहाँ है वही बात यहाँ है, देखिए लॉग एक्स बटा एक्स हो रहा है, लॉग एक्स बटा एक्स यहाँ भी हो रहा है, तो यानी कि ये क्या हो जाएगा टू लॉग एक्स बटा एक्स हो जाएगा क्या, तो इसी को हम लोग लिखेंगे अगला में आंसर ऑफ फास्ट, ये हो जाएगा एक्स के पावर लॉग एक्स ब्रैकेट बंद, ये एगो बात यहाँ एगो बात यहाँ, तो दो गो लिख दे क्या, यानी कि इसको हम लोग लिख सकते हैं लॉग एक्स स्क्वायर भी लिख सकते हैं और बटा में हो जाएगा एक्स, अब ऐसे बंद कर सकते हैं, प्लस ये हो जाएगा आपके पास साइन एक्स के पावर एक्स और यहाँ क्या होगा कॉस एक्स बटा साइन एक्स कॉट एक्स, तो इसको लिख सकते हैं हम लोग एक्स कॉट एक्स और प्लस में हो जाएगा ये लॉग साइन एक्स और यही आपका आंसर होगा। देख लीजिए एक सौ दो लाइन में इसका क्या आंसर, तो ये होता है सुपर फास्ट और यही सुपर फास्ट आपको ऑनलाइन भी मिलेगा और ऑफलाइन भी मिलेगा प्यारे साथी लोग सभी लोग, ठीक है। चाहे जो कंपटीशन के व्यू से तैयारी करते होंगे अगर एनडीए वगैरह का चाहे नेवी वगैरह का, तो सवाल यही कैलकुलस का आता है, सवाल डिफ्रेंशिएशन लिमिट ये सब आता है, कंटिन्यूटी, तो ये सब आपको सब सवाल मिलते रहेगा। चाहे आप ऑफलाइन पढ़ना होगा तो ऑफलाइन आबादगंज में आ सकते हैं, डाल्टन में शहर में है आपका, ठीक है, तो वहाँ भी आप पढ़ सकते हो, ऑफलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, ऑनलाइन पढ़ सकते हैं। तो ऑनलाइन में क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, कर देना है, ताकि आपको जो भी वीडियो अपलोड करेंगे आपके पास तुरंत सबसे पहले आपको मिलेगा, आप आराम से देख सकते हैं, समझ सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से आपको पढ़ाई करते चलना है और एकदम पढ़ते रहिए। हर एक चैप्टर में आपको एक से एक ट्रिक आपको दिया जाएगा जो कम से कम समय में आप बना सकते हैं, ठीक है। तो फिर मिलते हैं हम लोग। जय हिंद, जय भारत।